राज्य अबादी के अधार पर हिंदूों को भी दे सकते हैं अल्प संख्यक का दर्जा सुप्रिम कोट में केंदर सरकार ने दाखिल किया हलफ नामा केंदर सरकार ने साफ तौर पर काये कि राजी अपने आ जनसंक्य के आधार पर हिंदूओं को भी अल्पसंक्य समूदाय का दर्जा दे सकते है जनसंख्या दार्मिक और भाशाई आधार पर अल्पसंख्यकों की पैचान करने और उसको लेकर दिशा निर्देश तै करने की मांग वाली याचिका पर केंद्र ने सुप्रिम कोट में हलफ नामा दाखिल कर ये बात कही है इस मामले में अब सुनबाई 10 माई को होगी सुप्रिम कोट ने राष्टी अल्पसंख्यकायोक अधिनियम 1992 के तैत अल्पसंख्यकों को अधिसूचित करने की केंद्र सरकार की शक्ती के खिलाब एक याचिका पर स्पष्ट जवाब देने के लिए केंद्र को और समय दिया सॉलिसिटर जनरल तुशार मैता ने कोट से समय मांगते हुए का था कि उन्होंने केंद्र सरकार की और से दाखिल किया गया हलपनामा अभी पड़ा नहीं है कोट उन्हे हलपनामा पढ़ने और बहस करने के लिए कुछ समय दे नैम मूर्ति संजे किशन कॉल की अद्धेक्ष्टा वाली दो सदस्य पीठ ने इस पर चुटकी लेते हुए कहा कि अल्धकंख्यक मामलों के मंत्राले की तरफ से दाखिल हलपनामा तो आज अकबारों में छपा है और सॉलिसिटर जनरल ने भी अभी उसे पड़ा नहीं है का समय आचिका करता को प्रति उत्तर दाखिल करने के लिए देते हुए मामले को 10 माई को सुनवाई पर लगाने का आदेश दिया भिरो रिपोर्ट टीम टॉप स्टोरी नियोज